आज मैं आप सबको बताऊंगी Success Is Counted Sweetest poem जो एमिली डिकिंसन ने लिखी हुई है। चलिए शुरू करते हैं। Success is counted sweetest by those who never succeed. तो पोएटेस एमिली डिकिंसन यहाँ पे कहती हैं कि जो लोग सक्सेस पाते हैं अपने लाइफ में, उनको आप मत पूछिए सक्सेस का असली अर्थ क्या है, बल्कि आप उन लोगों से पूछिए जो अपनी ज़िंदगी में कामयाबी पाने में फ़ेल हो चुके हैं या सक्सेस पाने में फ़ेल हो चुके हैं। उन्हें आप पूछिए कि सक्सेस का असली अर्थ क्या है, क्योंकि अगर कोई व्यक्ति बार बार सफलता पाने में फ़ेल होता है या कुछ उसके साथ प्रॉब्लम्स होती है या उसे बहुत स्ट्रगल करना पड़ता है, उसी इंसान को सक्सेस का असली मतलब पता होगा, वही सबसे ज़्यादा सक्सेस को वैल्यू करेगा। और अगर दूसरी ओर हम देखें कि कोई व्यक्ति को सभी आसानी से सब कुछ मिल रहा है, सफलता भी मिल रही है, तो वो सक्सेस को ज़्यादा वैल्यू नहीं करेगा, क्योंकि जितना ज़्यादा उसे सक्सेस मिलेगा उतना ही कम वो आदमी सक्सेस को वैल्यू करेगा। To comprehend a nectar required sorest need. इसका मतलब है कि अगर आपको अमृत पाना है तो उसके लिए कड़वे कड़वे फल भी खाने पड़ेंगे। इसका मतलब है कि अगर आपको सफलता चाहिए तो बहुत सारे स्ट्रगल वाले या ऐसे रास्तों से जाना पड़ेगा जहाँ पे बहुत हार्ड वर्क हो, मेहनत हो। मेहनत करके ही तो सफलता मिलेगी, ऐसे तो नहीं मिल सकते। इसलिए अमृत पाने के लिए हमें कभी-कभी कड़वे फल या कड़वी चीज़ें भी खानी पड़ती है। इसका मतलब है कि सक्सेस अगर हमें पाना है तो हमें कंटिन्यूअसली मेहनत करनी होगी। Not one of all the purple host who took the flag today can tell the definition so clear of victory. मतलब पुराने ज़माने में जो किंग्स हुआ करते थे, राजा महाराज हुआ करते थे, तो पर्पल फ्लैग मतलब जो विनिंग टीम होती थी युद्ध में या बैटल में, तो उनको पर्पल फ्लैग उनके पास होते थे। तो पोएटेस यहाँ पे कहती है कि आप उनसे जाके मत पूछो जिन्हों जिनके हाथ में पर्पल फ्लैग है कि सफलता का मतलब क्या है या सक्सेस का मतलब क्या है, बल्कि आप उनसे पूछिए जो हारे हैं उस युद्ध में, हारे जो राजा या जो टीम हारी है उससे आप पूछिए कि क्या अर्थ है सक्सेस का, क्योंकि उन्होंने हार देखी है। मतलब पोएटेस यहाँ पे यही कहना चाहती है कि जिन्होंने हार देखी है वही सफलता को ज़्यादा वैल्यू करेंगे या उनको ही सफलता का सच्चा अर्थ पता होगा। As he defeated dying on whose forbidden ear the distant strains of triumph burst agonized and clear. तो यहाँ पे पोएटेस कहती है कि जो हारी हुई टीम है या युद्ध में जो राजा या राजा के जो सैनिक हारे हुए हैं तो उसका जो एक सैनिक जो अपने डेथ बेड पे, बेड तो नहीं बोल सकते क्योंकि वहाँ पे तो मतलब ऐसे मिट्टी पे ही होते थे युद्ध तो मिट्टी पे ऐसे ही वो पड़ा पड़ा देख रहा है कि जो जीती हुई टीम है वो बहुत एंजॉय कर रहे हैं, ढोल नगाड़े बजा रहे हैं उनके सफलता पर या उनके सक्सेस पर। लेकिन सक्सेस का असली अर्थ तो वही सोल्जर या वही सैनिक बता सकता है जो अभी ऐसे नहीं क्या मर रहा है उस युद्ध भूमि पर और वो उसके मन में एक पेन है सक्सेस को लेकर तो वही सच्चा अर्थ बता सकता है सक्सेस का, ना कि विनिंग टीम बता सकती है। तो वो सोल्जर जो जीना चाहता था लेकिन अभी नहीं कुछ कर सकता तो वही असली सक्सेस का या सफलता का अर्थ आपको बता सकता है। तो ये थी इमिल इमिली डिकिंसन की success is counted sweetest poem. Thank you very much और मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.